नमस्कार दोस्तों, मैं Kissabaaz Walla लेकर आया हूँ प्रसिद्ध लेखकों की प्रसिद्ध कहानियां। दोस्तों, अगर हमारी कहानी आपको पसंद आए तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। तो आइए इसी कड़ी में शुरू करते हैं हम आज की कहानी। कहानी का शीर्षक है कविता। एथेंस के राजमार्ग पर दो कवियों की भेंट हो गई। मिलकर दोनों को खुशी हुई। एक कवि ने दूसरे से पूछा, इधर नया क्या लिखा है? दूसरे कवि ने गर्व से कहा, मैंने भी हाल ही में एक कविता लिखी है जो मेरी सभी रचनाओं में श्रेष्ठ है। मुझे लगता है यह ग्रीक में लिखी गई सभी कविताओं से भी श्रेष्ठ है। यह कविता मेरे गुरु की स्तुति में लिखी गई है। तब उसने अपने कुर्ते से पांडुलिपि निकालते हुए कहा, अरे देखो, यह तो मेरे पास ही है। इसे सुनकर मुझे प्रसन्नता होगी। चलो उस पेड़ की छाया में बैठते हैं। कवि ने अपनी रचना पढ़ी जो काफी लंबी थी। दूसरे कवि ने नम्रतापूर्वक प्रतिक्रिया दी, वह महान रचना है, कालजयी रचना है, इससे आपको बहुत प्रसिद्धि मिलेगी। पहले कवि ने सपाट स्वर में पूछा, तुम आजकल क्या लिख रहे हो? दूसरे ने उत्तर दिया, बहुत थोड़ा लिखा है मैंने, केवल आठ लाइनें, एक बाग में खेल रहे बच्चे की स्मृति में। उसने अपनी रचना सुनाई। पहले कवि ने कहा, ठीक ही है, ज्यादा बुरी तो नहीं है। आज दो हजार वर्ष बीत जाने पर भी उस कवि की आठ पंक्तियां प्रत्येक भाषा में बड़े प्रेम से पढ़ी जाती हैं। दूसरे कवि की रचना शताब्दियों से पुस्तकालयों और विद्वानों की अलमारियों में सुरक्षित अवश्य रही है, पर उसे कोई नहीं पढ़ता। धन्यवाद।